Hello students, let's see this question. Question is, as observed from the top of 75 meter tall lighthouse. हमने 75 मीटर टॉल एक lighthouse लिया। ये कितना है बेटा? 75 मीटर। ठीक है? The angle of depression of two ships, angle of depression given है, इसका मतलब बेटा ऑब्जर्वर ऊपर से देख रहा है, ऑब्जेक्ट को नीचे। ठीक है? If the one ship is exactly behind the other, ठीक है, एक शिप बेटा दूसरे के पीछे है, तो हमने इस तरह से शिप्स ले लिए, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है। ठीक है, तो बोला है एंगल ऑफ डिप्रेशन गिवन है। ये हमारी लाइन ऑफ साइट हो गई बेटा। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ ये एंगल फॉर्म होगा। एक शिप हमने ले लिया सी पॉइंट पर, एक ले लिया हमने डी पॉइंट पर, इसको ले लिया हमने ए बी। ठीक है, यहाँ पे ये वाला जो एंगल बन रहा है बेटा, ये वाला कितना है हमारे पास? 45 डिग्री, 45 डिग्री। फिर बेटा यहाँ से इस पॉइंट तक ये जो एंगल बन रहा है ये हमारे पास है 30 डिग्री। ठीक है, तो अगर आप देखोगे बेटा ये वाला एंगल कितना मिल जाएगा 45, और यहीं पर अगर हम ये वाला एंगल देखेंगे बेटा कितना मिल जाएगा 30 डिग्री। ठीक है, पैरेलल लाइंस हैं। अब देखते हैं बेटा आगे क्या बोला है, find the distance between the two ships. हमारे, हमें कौन सी डिस्टेंस फाइंड करनी है बेटा? एक शिप है डी पॉइंट पे, एक शिप है सी पॉइंट पे। इसका मतलब हमें जो फाइंड करना है वो हमें सी डी फाइंड करना है। ठीक है, हमने इसको ले लिया, एक्स ले लेते हैं। एक शिप यहाँ पर है, एक शिप यहाँ पर है। ठीक है, तो हमें किस तरह से मिल जाएगा, इसको थोड़ा और क्लियर बना देते हैं। ठीक है, ये वाला पूरा एंगल था बेटा 45, तो ये हो गया 45। ठीक है, अब देखते हैं बेटा हमने ले लिया let the distance, let the distance between two ship be x metre. हमें इस एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, हम देख सकते हैं बेटा यहाँ पर दो राइट एंगल बन रहे हैं, एक राइट एंगल बन रहा है ए बी सी, एक बन रहा है ए बी डी। ठीक है, हम क्या करेंगे, एक बार ए बी सी में और एक बार ए बी डी में रेशियोज लेंगे, फिर देखते हैं हम एक्स कैसे फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, अब अगर हम देखते हैं बेटा ए बी सी ट्राइंगल में, in triangle A B C. A B C में अगर हम बात करें बेटा, हमें परपेंडिकुलर गिवन है। हम एक तरह से बेस देखें अगर, क्योंकि हम यहाँ पे भी बेस की बात करेंगे ए बी डी में, तो हम पूरा बेस लेंगे, ठीक है। हम इसको ले सकते हैं y, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें बेटा टेन फोर्टी फाइव, टेन फोर्टी फाइव हमें क्या मिल जाएगा, A B upon B C. A B कितना है हमारे पास 75, बी सी क्या है बेटा y, टेन फोर्टी फाइव क्या होता है 1, तो y की वैल्यू आ गई हमारे पास 75 मीटर। इसका मतलब ये वाला डिस्टेंस हमें पता चल गया, ये कितना है 75 मीटर्स, ठीक है। अब बात करेंगे हम ट्राइंगल एबीडी की। इन ट्राइंगल एबीडी, एबीडी में अगर हम देखेंगे क्या एंगल बन रहा था 1030 डिग्री, 1030 की बात कर रहे हैं, 30 डिग्री बन रहा था यहाँ पे। क्या हो जाएगा बेटा A B upon B D, A B by B D. A B है हमारे पास 75, यहाँ पर अगर हम बात करें बी डी की तो बी डी क्या होगा C D plus C B, C D plus C B. C D बेटा एक्स है और ये अभी हमने फाइंड किया है, बी सी कितना आया था 75, टेन थर्टी कितना होता है हमारे पास one by root three, one by root three. हम यहाँ से क्या करेंगे बेटा x की वैल्यू को फाइंड कर लेंगे। X की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाई करा दिया। क्या मिल जाएगा x plus seventy five is equals to seventy five root three. क्या हो जाएगा यहाँ से x is equals to seventy five root three, seventy five को इस साइड लेकर आएंगे, नेगेटिव हो जाएगा, 75 हमने कॉमन ले लिया, मिलेगा रूट थ्री, यहाँ मिलेगा माइनस वन। ये हमारा आ गया डिस्टेंस बिटवीन टू शिप और यही हमें फाइंड करना था, यही हमें फाइंड करना था। I hope this is clear to you. Thank you.